अनलॉक में धार्मिक स्थल जैसे मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, चर्च, इनके साथ साथ अब रेस्टोरेंट भी खुल चुके हैं। ऐसा बिल्कुल मत कीजिएगा कि रेस्टोरेंट खुल गए हैं तो आप तुरंत घर से निकलें, क्योंकि आप 2-2.5-3 महीने से घर में बंद थे और खाना खाने वहां पर पहुंच जाएं। जरूर जाइए, लेकिन आपको बहुत सारी चीजों का ध्यान रखना है। वो चीजें क्या हैं जिनका आपको ध्यान रखना है, वो बेहद जरूरी है। आइए एक एक करके हम आपको बताते हैं। Infectious disease physician doctor Shira Deron का ये कहना है कि अगर आप किसी रेस्टोरेंट में जाएं तो वहां पर आपको बहुत सावधानी बरतनी होगी, क्योंकि रेस्टोरेंट में कोरोना इन्फेक्शन का खतरा बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। डॉक्टर डेरॉन के अलावा हेल्थ एक्सपर्ट्स को भी ये खतरा डरा रहा है कि रेस्टोरेंट में जाने से कोरोना संक्रमण फैल सकता है। आप रेस्टोरेंट जाएं, जिस टेबल पर बैठें वहां से कम से कम 6 फीट की दूरी पर कोई भी दूसरा व्यक्ति बैठा होना चाहिए, आसपास कोई नहीं। आमतौर पर हम ये कोशिश करते हैं या ये कर देते हैं कि पास की टेबल से टिश्यू बॉक्स मांग लेते हैं। ऐसा कभी मत कीजिएगा। जब आप रेस्टोरेंट में जाएं तो इस बात का खास ख्याल रखें कि रेस्टोरेंट में जो खाना आपको सर्व किया गया है वो बहुत अच्छी तरह से जो वेटर, जो बैरा लेकर आया है, उसने ग्लव्स पहने हो, उसने पूरा फेस मास्क लगाया हो, उसने तमाम तरह के प्रिकॉशंस लिए हों। जब आप रेस्टोरेंट में एंटर करें तो ये सुनिश्चित कर लें कि वहां पर हर रेस्टोरेंट में आने जाने वाले का टेम्परेचर लिया जा रहा है, वहां पर सैनिटाइजेशन के पूरे इंतजाम किए गए हैं, यानी कि वहां पर सैनिटाइजर रखा हुआ है और रेस्टोरेंट में आने से पहले आपको अपने हाथ सैनिटाइजर से अच्छी तरह से साफ करने होंगे। ये कुछ ऐसी चीजें हैं जिनका आपको बहुत ज्यादा ख्याल रखना है, क्योंकि हेल्थ एक्सपर्ट्स का और डॉक्टर डेरॉन का ये कहना है कि हो सकता है कि रेस्टोरेंट जिसमें आप खाना खाने के लिए गए हैं वहां पर पूरी तरह से उस रेस्टोरेंट को सैनिटाइज किया गया हो और हर रेस्टोरेंट ये करेगा भी। लेकिन मान लीजिए आपकी तरह वहां पर कोई दूसरा संक्रमित व्यक्ति आ गया, उसकी वजह से आप भी संक्रमित हो सकते हैं, तो वो संक्रमित न हो इसके पूरे इंतजाम किए जाएं, उसका टेम्परेचर लिया जाए, उसे अच्छी तरह से सैनिटाइजर देकर उसके हाथ साफ करवाए जाएं और किसी भी रेस्टोरेंट में बैठे दूसरे इंसान के कांटेक्ट में, संपर्क में आप बिल्कुल भी ना आए। शुरुआती दौर में अभी रेस्टोरेंट को यह कहा गया है कि आपकी रेस्टोरेंट में बैठने की जितनी कैपेसिटी है 100%, उसका आप सिर्फ 25% ही इस्तेमाल करें, जिससे कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन बहुत अच्छी तरह से किया जा सके। रेस्टोरेंट में आप जरूर जाइए, खाना खाइए, लंच डिनर कीजिए, लेकिन कुछ चीजों का और ध्यान रखिए। टिश्यू आपके डिस्पोजेबल होना चाहिए, यानी कि इस्तेमाल कीजिए, उसके बाद फेंक दीजिए, उसको रखिए नहीं। कई बार हम आमतौर पर ऐसा करते हैं कि टिश्यू ये लिया और अपने पास रख लिया, ऐसा बिल्कुल मत कीजिए। मेन्यू जो है वो भी डिस्पोजेबल होना चाहिए। मेन्यू में आप देखिए और उसके बाद उसे नष्ट कर दीजिए। एक चीज और ध्यान रखिए, रेस्टोरेंट जाने से पहले ऑनलाइन अपनी टेबल बुक कर लीजिए ताकि आपको वहां वेट ना करना पड़े और आप वहां पहले से खड़े हुए लोगों के कांटेक्ट में, संपर्क में ना आए। ऐसा अमेरिका और दूसरे देशों में आमतौर पर किया जाता है और अब तो ज्यादा कोरोना काल में हो रहा है। रेस्टोरेंट में बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनका आपको ख्याल रखना होगा। जब आप रेस्टोरेंट जाएंगे तो मास्क के बिना नहीं जा सकते। आप रेस्टोरेंट में एंटर करने से पहले आपको हाथ सैनिटाइज करने होंगे। रेस्टोरेंट के अंदर जाने पर आपको ये पूछना होगा कि वो जो टेबल है वो सैनिटाइज की गई है या नहीं, क्योंकि आपसे पहले जाहिर सी बात है वहां कोई बैठा हो सकता है। किसी भी रेस्टोरेंट में अब आप लंच या डिनर के लिए जाते हैं तो वहां आपके पास आपके मोबाइल फोन में आरोग्य सेतु ऐप होना बहुत जरूरी है। रेस्टोरेंट मैनेजर आपको एंट्री देने से पहले आरोग्य सेतु ऐप को देखना चाहेगा, अगर नहीं है तो आपकी एंट्री मुश्किल हो सकती है। रेस्टोरेंट में लिक्विड सोप का इंतजाम बहुत जरूरी है। आप जाएं तो कोशिश करें कि पहले पता कर लें, हालांकि ये रेस्टोरेंट्स की भी जिम्मेदारी है कि वो लिक्विड सोप वहां पर रखें। भले ही सैनिटाइजर है, सैनिटाइज आपने हाथ कर लिए हैं, लेकिन साबुन से हाथ खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद जरूर जरूर धोएं। गाड़ी अगर आप पार्किंग में खड़ी करें तो वहां से आने के बाद जब आप वापस जाएं तो गाड़ी में बैठने से पहले उसे सैनिटाइज करना, कम से कम दरवाजे को, और अंदर जाने के बाद सैनिटाइजर से हाथ साफ करना, ये भी बहुत बहुत जरूरी है। तो ये कुछ चीजें हैं जो हेल्थ एक्सपर्ट्स बताते हैं कि रेस्टोरेंट में जाने से पहले आप ख्याल रखें। अनलॉक 2 की शुरुआत हो चुकी है, रेस्टोरेंट्स खुल चुके हैं, कई जगह मॉल्स खुल चुके हैं। जाइए जरूर, खाइए जरूर, लेकिन अपना बहुत बहुत ख्याल जरूर रखिएगा।